फातिमा शेक सावित्रिबाई फूले के मिशन की सबसे मजबूत सहयोगी और साथी शिक्षगाथी फातिमा शेक के जन की तारीक की कोई पुष्टी नहीं होती पर तकरीवन 200 साल पहले उनका जन हुआ था और उनके काम का शेत्र अंग्रेजों के जमाने का पूने था उनके बारे में क्यों जानना चाहिए? इतिहास में जहां पहला स्कूल खूलने का श्रे जोतिवा फूले को दिया जाता है तो पहली शिक्षिका के तौर पर नाम सावित्रिबाई फूले और उनकी सहयोगी फातिमा शेक को भी याद किया जाता है फातिमा शेक ने तकरीबन 175 साल पहले समाज के सबसे दबे कुछले लोगों और खासकर स्क्रियों की तालीम के लिए सावित्रिबाई फूले के साथ कंधी से कंधा मिला कर काम किया एक जन्वरी सन 1848 में पूरे के बुदवार पेठ में जब पहला स्कूल खोला गया तो सावित्रिबाई के साथ फातिमा शेक भी वहाँ पढ़ाती थी जोतिबा फूले और सावित्री बाई फूले के बारे में माहर माने जाने वाले लोगों के पास भी फातिमा के बारे में खास जानकारी नहीं है इसलिए उनसे जुड़ी ज्यादतर बातों के तक्थ्य नहीं मिलते लेकिन दलितों, वंचितों, स्त्रियों को तालीम दिलवाने के लिए फूले दमपती को खासी बाधाएं झेलनी पड़ी विरोध का सामना करना पड़ा और इस असर से फातिमा शेक भी अच्छूती नहीं रही सावित्रिबाई और फातिमा शेक लोगों के विरोध के सामने नहीं जुकी उन्होंने विरोध के बावजूद स्त्रियों की शिक्षा पर जोर दिया और इस साजेदारी ने विरोधियों का सामना एक साथ किया सावित्रिवाई को फातिमा पर भरोसा था उनकी गैर हाजरी में वे स्कूल संभालती थी तो अगर सावित्रिवाई पहली महिला शिक्षका है और उन्हें क्रांती ज्योती कहा जाता है तो फातिमा शेक को क्या दरजा मिलना चाहिए